अमरावती इस्तेमा 2019 December 7, 8, 9 तारीख को रखा गया था। अमरावती इस्तेमा का आज का लास्ट दिन है। अमरावती इस्तेमा में बहुत से लोग पूरे दुनिया से लोग आए हैं और अमरावती इस्तेमा में शामिल होकर और सभी लोग इधर उधर से आकर दुआ और दरख्वास्त की अपने अपने लिए दुआ कर रहे हैं। दोस्तों, ऐसा एक वाक़या अल्लाह का वहाँ पर पेश आया है, जैसा कि आप जानकर हैरान हो जाएंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिए, पूरा बताऊंगा आपको वाक़या क्या है। अमरावती इस्तेमा में दीन और इस्लाम की अल्लाह की बातें होती है, तो ऐसी जगहों पर अल्लाह का करिश्मा हमेशा होता है और अल्लाह खुली आंखों से करिश्मा दिखा देते हैं। तो ऐसा ही एक करिश्मा अमरावती इस्तेमा में भी हुआ और औरंगाबाद में भी हुआ था। तो एक आदमी ने सोचा कि कचरा बहुत हो गया है, कितना टाइम लगेगा इसको कचरे को हटाने में, कचरा हटाने के लिए बहुत टाइम लगेगा, उसको समझ नहीं आ रहा था, वो सोच में पड़ गया था। तुरंत अल्लाह ने एक मदद भेज दी, एक तूफ़ान के ज़रिए पूरा कचरा तूफ़ान में साफ़ होते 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 तूफ़ान से एक तरफ जाकर गिर गया और कचरा पूरा साफ़ हो गया। जब साफ़ होने के बाद तूफ़ान के अंदर जो कचरा था एक तरफ जाकर गिर गया, तो उस कचरे को आसानी से उठा लिया गया और पूरा मैदान साफ़ हो गया। आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा आपको, वीडियो पूरा देखिए और जाते वक्त वीडियो को लाइक करके जाइए, कमेंट बॉक्स में आमीन लिख के जाइए और चैनल को आप सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को हर दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उनको भेजें ये वीडियो।